Hello students, today we will read chapter number 18 of EVS Games We Play. We play games for fun. हम इंजॉय करने के लिए, मनोरंजन करने के लिए गेम्स खेलते हैं और गेम्स हमें हेल्दी और फिट रखती हैं। जो गेम्स हम घर के अंदर खेलते हैं उनको हम क्या बोलते हैं? उनको हम इंडोर गेम्स बोलते हैं। और जो हम गेम्स घर के बाहर खेलते हैं या खुले मैदान में खेलते हैं उनको हम आउटडोर गेम्स बोलते हैं। जो गेम घर के अंदर खेलते हैं वो कौन सी होती हैं? जैसे ludo, chess, snake and ladders, dirt, video games, है ना। और जो गेम्स हम घर के बाहर खेलते हैं जैसे cricket, basketball, hide and seek, hockey, तो ये सब क्या होती हैं? ये सब आउटडोर गेम्स होती हैं। इसके अलावा भी हम अपना टाइम स्पेंड करने के लिए, इंजॉय करने के लिए म्यूज़िक सुनते हैं, टीवी देखते हैं, रीडिंग बुक्स करते हैं और ये भी एक अच्छा तरीका है अपने टाइम को यूटिलाइज़ करने का या इंजॉय करने का। इससे हमारी नॉलेज भी बढ़ती है और हमें अपने वर्ल्ड के बारे में भी, दुनिया के बारे में भी पता लगता है। और हमें ज़्यादा टीवी या वीडियो गेम नहीं खेलनी चाहिए, क्योंकि अगर हम ज़्यादा वीडियो गेम खेलेंगे या टीवी देखेंगे तो इससे हमारी आइज़ पे बहुत इफ़ेक्ट होगा और हमारी आइज़ वीक हो जाएंगी और हमें डॉक्टर को दिखाना पड़ेगा। हमें सारा दिन नहीं खेलना चाहिए, हमें थोड़े समय के लिए गेम्स खेलनी चाहिए और हमें अपनी स्टडीज़ का भी पूरा ध्यान रखना चाहिए, साथ-साथ हमें स्टडीज़ भी करनी चाहिए। Now we will read this chapter. What do you do when you feel tired of studying? जब आप पढ़ाई से थकान महसूस करते हैं तो आप क्या करते हैं? After doing hard work you need to have fun. कड़ी मेहनत करने के बाद आपको मज़े करने की ज़रूरत है। What do you do for fun? तुम मज़े करने के लिए या मस्ती करने के लिए क्या करते हो? Many children love to play different games for fun. कई बच्चों को मनोरंजन करने के लिए या मज़े करने के लिए, मस्ती करने के लिए अलग-अलग खेल खेलना पसंद है। Why do we need to play? हमें खेलने की क्या आवश्यकता है? Playing games keeps us healthy and fit. Games खेलने से हम स्वस्थ और फिट रहते हैं या गेम्स खेलना हमें हेल्दी और फिट रखता है। It gives us time to be with our friends. यह हमें अपने दोस्तों के साथ रहने का समय देता है। It also refresh our mind. यह हमारे दिमाग को भी तरोताज़ा करता है। We should play every day for some time. हमें कुछ समय के लिए रोज़ खेलना चाहिए। But all play and no studies is not good. लेकिन हर समय खेलना और पढ़ाई ना करना या अध्ययन ना करना अच्छा नहीं है। Can we play all the games inside the house? Yes और नो? क्या हम घर के अंदर सभी खेल खेल सकते हैं? हाँ या नहीं?
Some of the games are played inside and some are played outside. कुछ खेल घर के अंदर खेले जाते हैं और कुछ बाहर खेले जाते हैं। अब आपको टाइप्स ऑफ गेम्स बताया जा रहा है। Types of games. There are two types of games. दो प्रकार के खेल होते हैं, इंडोर और outdoor. Indoor games, games which are played inside the house. खेल जो घर के अंदर खेले जाते हैं वो कौन से होते हैं? वो इंडोर गेम्स होते हैं। Outdoor games, games which are played in a playground और अ पार्क। खेल जो खेल के मैदान या पार्क में खेले जाते हैं उनको हम आउटडोर गेम्स बोलते हैं। इंडोर गेम्स, अब आपको इंडोर गेम्स के बारे में और आउटडोर गेम्स के बारे में बताया जा रहा है कि ये कौन-कौन सी होती हैं। Indoor games, games like ludo, chess, snake and ladders, scrabbles, carrom, dart, video game etcetera are usually played inside the house. खेल जैसे ludo, chess, snakes and ladders, scrabble, carrom, dart, video game इत्यादि आमतौर पर घर के अंदर खेले जाते हैं। इन्हें क्या बोला जाता है? These are called indoor games. इन्हें इंडोर गेम्स कहा जाता है। Outdoor games, games like cricket, basketball, hide and seek, hockey, football, volleyball, kho kho etcetera are usually played outside in the open और इन अ प्लेग्राउंड। खेल जैसे cricket, basketball, hide and seek, hockey, football, volleyball, kho kho इत्यादि आमतौर पर बाहर खुले में या खेल के मैदान में खेले जाते हैं। These are called outdoor games. इन्हें आउटडोर गेम्स कहा जाता है। Apart from games, we can also listen to music, read books, watch TV and play computer games. खेलों के अलावा हम संगीत सुन सकते हैं, किताबें पढ़ सकते हैं, टीवी देख सकते हैं और कंप्यूटर गेम्स भी खेल सकते हैं। Reading books is one of the best ways to have fun. पुस्तकें पढ़ना मनोरंजन करने का एक अच्छा रास्ता या तरीका है। It gives us knowledge and tell us wonderful stories from around the world. यह हमें ज्ञान देता है और हमें संसार के चारों ओर की अद्भुत कहानियाँ बताता है। On the other hand, if we watch TV और play on a computer for a long time, our eyes get tired. दूसरी ओर अगर हम टीवी देखते हैं या ज़्यादा समय तक कंप्यूटर पर खेलते हैं, हमारी आँखें थक जाती हैं। It can lead to eye strain and we may need to see a doctor. इससे आँखों में खिंचाव आ सकता है और हमें डॉक्टर को दिखाने की आवश्यकता हो सकती है या डॉक्टर के पास जाने की आवश्यकता हो सकती है। Now you can read this chapter from your book.